So hello friends, welcome back to Apna College. तो अभी हमने पहले देखा था कि Fenwick Tree क्या होता है, Fenwick Tree में अपडेट्स एंड क्वेरी का क्या कोड होता है। तो अब हम एक बार पूरा शुरू से लेकर एंड तक एक प्रोग्राम कोड करेंगे ताकि हमें Fenwick Tree का कोड भी अच्छे से समझ आ जाए एंड क्या उसकी वर्किंग होती है वो भी समझ आ जाए। तो Fenwick Tree में हमारे पास दो तरह के अपडेट्स होते हैं, एक होता है पॉइंट अपडेट्स एंड एक होता है रेंज अपडेट। पॉइंट अपडेट्स क्या हुआ कि आईथ इंडेक्स पे ये वैल्यू अपडेट कर दो, एंड रेंज अपडेट्स क्या हुआ कि एल टू आर इंडेक्स में ये वाली वैल्यू अपडेट कर दो, यानी कि एक रेंज में अपडेट करना है या फिर एक पॉइंट में अपडेट करना है। तो हम सबसे पहले देखेंगे पॉइंट अपडेट्स, उसके बाद हम रेंज अपडेट्स देखेंगे एंड रेंज अपडेट्स पे एक क्वेश्चन है स्पॉच पे अपडेटेड, वो हम सॉल्व कर रहे होंगे। तो अब देखते हैं पॉइंट अपडेट्स के बारे में। तो पॉइंट अपडेट्स हम रेंज सम वाले क्वेश्चन से समझ रहे होंगे। रेंज सम क्या होता है कि गिवन रेंज का आपको सम क्वेरी करनी है। तो अब क्वेश्चन स्टेटमेंट है कि आपको एक एरे दिया है ए एंड आपको क्यू क्वेरीज दी होंगी। क्वेरीज दो टाइप की होंगी। वन, फर्स्ट क्वेरी क्या होगी, एल टू आर में फर्स्ट टाइप की क्वेरी होगी जिसमें आपको एल और आर दिया होगा एंड आपको सम प्रिंट करना होगा एल टू आर तक का जो एरे है उसका सम। एंड सेकंड टाइप की क्वेरी होगी कि I D x val, यानी कि ए ऑफ I D x को आपको वैल, यानी कि ए ऑफ I D x में आपको वैल कर देना है, उसकी वैल्यू जो थी वो आपने अपडेट कर दी वैल से। तो अब जब क्वेरी ऑफ टाइप वन मैं सॉल्व कर रहा हूँ तो अभी हमने जैसे पिछली वीडियो में देखा था कि sum of L to R अगर आपको निकालना हो तो आप sum of zero to R निकालोगे minus sum of zero to L minus one, तो आपको एल टू आर तक का जो सम है वो मिल जाएगा। अब क्वेरी ऑफ टाइप टू में आप क्या कर रहे होगे कि I D x पे जो वैल्यू अभी प्रेजेंट है उसको हटाने के लिए आप minus of A of I D X push कर दोगे उस इंडेक्स पे, तो जितनी भी नोड्स पे ए ऑफ I D x की पुरानी वैल्यू होगी वो एक तरह से डिलीट हो जाएगी। एंड उसके बाद आप नई वैल्यू जब पुश करोगे तो जो नई वैल्यू है वो सारी नोड जो रिस्पॉन्सिबल होगी उसके लिए उसमें सब अपडेट हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पे दो अपडेट ऑपरेशन लग रहे होंगे कि I D x पे पहले तो minus of A of I D X update कर दो एंड उसके बाद I D x index पे वैल अपडेट कर दो। तो अब एक बार इसका कोड देखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एन बना देता हूँ एक, और अपना एक बी I T का वेक्टर बना देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सी इन एन किया एंड जो अपना बी I T का जो वेक्टर था उसको इनिशियलाइज कर दिया एन प्लस वन से। यहाँ पे अब मुझे एक मैंने एरे बनाया ए का, एक मैंने एन प्लस वन साइज का एरे बनाया एंड उसके अंदर मैंने अपना इनपुट ले लिए। तो यानी कि यहाँ पे मैं वन बेस इंडेक्सिंग कर रहा हूँ, तभी मैंने जो फॉर लूप है वन से लेकर एन तक चलाया। अब कितनी क्वेरीज है वो हम इनपुट ले लेंगे, तो जितनी भी क्वेरीज होंगी वाइल क्यू माइनस माइनस। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे किस टाइप की क्वेरी है वो देखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे सी इनपुट ले लिया। तो अगर तो सी वन है या फिर सी जो है टू होगा, तो वन में जो हमारी क्वेरी थी वो थी एल टू आर।
तो हमें यूज़र एल टू are दे रहा होगा कि हमें एल टू आर रेंज तक का सम बताना है। तो int answer equal to query of R minus query of L minus one. तो यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जो एल टू आर है वो भी वन बेस्ड इंडेक्सिंग में है, तभी ये पॉसिबल होगा। अगर वो L to R zero based indexing पे है तो आपको यहाँ प्लस प्लस करना पड़ेगा दोनों में, एल में भी एंड are में भी। एंड यहाँ पे जो आपने आंसर कैलकुलेट किया उसको आपने फिर प्रिंट कर दिया। सेकेंड टाइप की क्वेरी में क्या होगा कि आपको एक इंडेक्स मिलेगा एंड एक वैल्यू मिलेगी। तो यहाँ पे आपने इनपुट ले लिया, तो आपने अपडेट कर दिया इंडेक्स में minus of A of index, यानी कि जो ए की जो पहली वैल्यू थी उसका नेगेटिव आपने पहले अपडेट कर दिया, तो जो पहली वैल्यू का कंट्रीब्यूशन था वो ज़ीरो हो जाएगा सब नोड्स में से। एंड अब आपने इसकी जो वैल्यू थी वो फ्रेश वैल्यू से अपडेट कर दिया इंडेक्स कॉमा वैल पे। तो अब यहाँ पे बस हमें क्वेरी और अपडेट का कोड लिखना है। तो क्वेरी का जो कोड होता है वो हम पिछले वीडियो में भी देख ही चुके हैं। यहाँ से बस हमें जो एल एस बी होती है वो हम हटाते रहते हैं। तो एल एस बी हटाने के लिए क्या तरीका होता था, I D X minus equal to I D X and minus of I D X. तो इससे एल एस बी हटती रहेगी एंड हमारे जो आंसर में वैल्यू हमारी स्टोर हो जाएगी। अब अपडेट का भी कोड लिखना है। तो अपडेट फंक्शन में, अच्छा क्वेरी में तो यहाँ वैल्यू चाहिए ही नहीं होगी, अपडेट में चाहिए होगी। तो यहाँ पे अपडेट में हमें वैल्यू चाहिए होगी, किस वैल्यू से हमें अपडेट करना है। तो while I D X is less than equal to N, N यहाँ पे हमने ग्लोबल बना दिया था एंड बिट भी हमने ग्लोबल बना दिया था, तो इसमें पास करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होगी। एंड इस केस में हम अपनी एल एस बी जो है वो ऐड करते रहते हैं। अपडेट का रिटर्न टाइप भी वॉइड अपडेट होगा। तो अब एक बार इसे रन करते हैं। तो यहाँ पे एरर आ रहा है एक, अच्छा तो यहाँ पे आई डी एक्स था। तो अब अगर हम इसे कंपाइल करें तो अब सबसे पहले हमें क्या था, एन देना होता है यूज़र को, तो यहाँ पे चार दे दिया, वन टू थ्री फोर। अच्छा, और इनिशियली जो हमने एरे बनाया था उसको हमने अपडेट नहीं किया यहाँ पे, तो हमें सबसे पहले यहाँ पे अपडेट भी करना, कॉल करना होगा। तो यहाँ पे अपडेट आई में ए ऑफ आई, ताकि जो इनिशियली एरे था वो भी अपडेट हो जाए।
अब इसे रन करा तो यहाँ पे फोर हमने लिखा वन टू थ्री फोर। अब हम इसको तीन क्वेरीज देते हैं। एक तो वन से लेकर वन टाइप की जो क्वेरी होगी वो होगी वन वन फोर। तो इसने क्या किया यहाँ पे one plus two plus three plus four का जो सम था वन से लेकर फोर तक का, वो यहाँ पे आउटपुट कर दिया। तो वो क्या था टेन। अब यहाँ पे हम कुछ अपडेट करते हैं, तो मान लो हम फर्स्ट इंडेक्स पे वैल्यू ज़ीरो कर देते हैं, तो सेकंड टाइप की क्वेरी होगी कि हमने फर्स्ट इंडेक्स पे ज़ीरो कर दिया अपडेट, एंड अगर अब हम दोबारा वन वन फोर प्रिंट करें तो आंसर मेरा आ गया नाइन, क्योंकि जो फर्स्ट पोजीशन पे वैल्यू थी वन उसको मैंने यहाँ पे ज़ीरो कर दिया। तो अब जो मेरे पास एरे बना वो था zero two three four, and zero two three four का जब मैंने सम निकाला तो मेरे पास आंसर आ गया नाइन। तो ये तो था पॉइंट अपडेट्स कि पॉइंट अपडेट्स हमने कैसे किए। अब हम देखते हैं रेंज अपडेट्स। तो range updates using Fenwick tree. तो ये क्वेश्चन स्पॉज का है, अपडेटेड। तो आपको एक एरे दिया होगा, इनिशियली सारे एलिमेंट्स उसमें ज़ीरो होंगे एंड आपको कुछ क्वेरीज करनी होंगी। पहली you query जो आपको मिलेंगी वो होगी एल आर वैल टाइप की, यानी कि जो रेंज है एल टू are में, उस पूरी रेंज में आपको वैल ऐड करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्यू क्वेरीज जो मिलेंगी उसमें आपको एक इंडेक्स दिया होगा एंड आपको उस इंडेक्स पे जो स्टोर्ड वैल्यू है वो बतानी होंगी। तो अब अपडेट में यहाँ पे रेंज अपडेट की बात हो रही है, तो हम क्या करेंगे कि जो हमारी सेगमेंट होगी एल से लेकर एंड तक उसमें हम वैल ऐड कर देंगे, एंड जो हमारी सेगमेंट होगी आर प्लस वन से लेकर एंड तक उसमें हम नेगेटिव वैल ऐड कर देंगे। तो जो कंट्रीब्यूशन ऑफ वैल होगा वो एल टू are तक ही सीमित रह जाएगा, वो उससे ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि एल से एंड तक आपने वैल ऐड कर दिया, फिर आर प्लस वन से एंड तक आपने माइनस ऑफ वैल ऐड कर दिया, तो आर प्लस वन के बाद वाला तो वैल और माइनस वैल कैंसिल हो गए, तो जो वैल का कॉन्ट्रीब्यूशन रहा वो एल टू are में ही रहा। अब क्वेरी करने का क्या तरीका होगा, तो अगर अब हमसे पूछा जाए कि क्वेरी ऑफ एल करो, यानी कि एल इंडेक्स पे जो वैल्यू स्टोर्ड है वो बतानी है आपको, तो उसमें क्या करोगे आप कि आप सारे सम ले लोगे zero one two up till L का, तो ये आपका क्वेरी ऑफ एल होगा। अब ये क्यों सही है वो भी देखते हैं एक बार। तो एक बार अब इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि मान लो तीन तरह की क्वेरी हो सकती है कि I J less than L होंगे, तो इस केस में क्या होगा कि मैंने आई पे तो अपडेट किया होगा प्लस वैल को एंड जे प्लस वन पे माइनस वैल इंक्रीमेंट किया होगा, तो नेट कंट्रीब्यूशन इस क्वेरी का क्या हुआ क्वेरी ऑफ एल में ज़ीरो। अगर एल आई और जे के बीच में आया तो मैंने आई पे तो प्लस वैल किया होगा एंड जे प्लस वन पे माइनस वैल किया होगा, तो जब मैं ज़ीरो टू एल का सम ले रहा हूँ तो यहाँ पे क्वेरी ऑफ एल में वैल का भी कंट्रीब्यूशन होगा और जो होना भी चाहिए, क्योंकि आई टू जे जब हमने अपडेट किया तो एल पे भी जो वैल्यू थी वो अपडेट होनी चाहिए थी। अगर अब एल छोटा है आई टू जे में तो इसका भी कंट्रीब्यूशन ज़ीरो ही होगा, क्योंकि ज़ीरो टू एल में तो कोई चेंज नहीं हुआ एरे में। तो यही तीन केस बनते हैं एंड इन केस में सिर्फ यही वाले केस में हमें कंट्रीब्यूशन चाहिए था एंड उस केस में हमारे पास जो कंट्रीब्यूशन है वो वैल का आ भी रहा है। तो अब एक बार इसका भी कोड करके देखते हैं, कोड से आपको थोड़ा बेटर क्लैरिटी मिलेगी। तो स्पॉज का जो इनपुट फॉर्मेट होता है उसमें पहले टेस्ट केसेस होते थे इस क्वेश्चन में, तो यहाँ पे मैंने जो टेस्ट केसेस थे वो ले लिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने int n c in n किया, एन होंगे हमारे नंबर ऑफ एलिमेंट्स। उसके बाद यहाँ पे मैं अपना बी आई टी बना लेता हूँ, कुछ भी ऐसे ही एन प्लस टेन ले देते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा ही ले लो तो कुछ फ़र्क तो पड़ता नहीं है। उसके बाद यू इनपुट होता है, यू क्वेरीज होंगी जो हमें अपडेट्स वाली बताएंगी। तो हर अपडेट वाली क्वेरी में हमें मिलेगा एल आर और इंक्रीमेंट की एल टू आर वाली जो रेंज है उस रेंज को कितने से इंक्रीमेंट करना है, तो वो मैंने अब इनपुट में ले लिया। तो यहाँ पे जो क्वेरीज थी वो ज़ीरो बेस्ड इंडेक्सिंग पे थी, तो मैंने यहाँ पे उन्हें प्लस कर दिया ताकि वन बेस्ड इंडेक्सिंग पे मेरे आ जाए। अब अपडेट करते टाइम एल में तो मुझे इंक्रीमेंट करना है इंक को, एंड आर प्लस वन में मुझे नेगेटिव इंक्रीमेंट करना है, नेगेटिव इंक से इंक्रीमेंट करना होगा। तो यहाँ पे मैं माइनस ऑफ इंक भेजूंगा अपने बी आई टी में, क्योंकि एल टू आर वाली जो रेंज होगी उन सारे इंडेक्सेस पे मुझे प्लस इंक्रीमेंट करना है, तो इससे हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एल से एन तक का ले लिया, उसमें मैंने प्लस इंक कर दिया एंड यहाँ पे A of R plus one जब करा तो यहाँ पे माइनस इंक कर दिया। तो अब इंट क्यू मैंने, अब नेक्स्ट क्यू क्वेरीज जो होंगी वो हमें इंडेक्स मिलेगा हमें एक, एंड हमें बताना है उस इंडेक्स पे क्या वैल्यू स्टोर्ड है। तो इंडेक्स भी ज़ीरो बेस्ड था, यहाँ पे प्लस प्लस किया, उससे वन बेस्ड इंडेक्सिंग पे ले आया एंड यहाँ पे C out query W bit N and यहाँ पे स्लैश एन। तो अब बस हमें क्वेरी और अपडेट का कोड लिखना है, तो वो भी हमने देख ही रखा है, वो तो हम जल्दी से लिख ही लेते हैं। तो क्वेरी में तो हम एल एस बी ड्रॉप करते जाते थे, तो यहाँ पे एल एस बी ड्रॉप होती जा रही है, तो ये क्वेरी हो गया। एंड अपडेट का भी हम कोड जल्दी से लिख लेते हैं। ठीक है, तो अब हम इसे रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे जो स्पॉज अपडेटेड पे जो टेस्ट केस दिया है उसी पे हम टेस्ट करके देखते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने ये गलती कर दी एक, यहाँ पे सेमी कॉलन आना था एंड यहाँ पे रिटर्न आंसर करना था। तो अब हम इसे रन करके देखते हैं।
तो यहाँ पे जो हमारा आउटपुट आया वो आया सेवन एट सिक्स। तो स्पॉज में भी जो आंसर आना चाहिए था इस टेस्ट केस पे वो आया है सेवन एट सिक्स। तो हमारा जो कोड है वो सही है। तो इससे अगर आप सबमिट भी करके देखेंगे तो सबमिट भी कर देता हूँ मैं एक बार। तो यहाँ पे जो हमारा कोड था वो एक्सेप्ट हो गया। तो I hope आपको समझ आ गया हो कैसे हमने यहाँ पे पहले पॉइंट अपडेट्स देखा, फिर रेंज अपडेट्स भी देखा। तो Fenwick Tree से ये बहुत ही चीज़ें आसान हो जाती है। कर तो हम सेगमेंट ट्री से भी सकते हैं, बट सेगमेंट ट्री का कोड थोड़ा सा मुश्किल होता है as compare to B I T. B I T का बहुत ही सिंपल सा कोड होता है। तो अब आपको ये सब समझ आ गया हो एंड हम मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। बाय।